दोस्तों, इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ 5 जुलाई 2020 की करंट अफेयर और इस वीडियो में है काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Naukri चैनल पर। वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर करना। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आत्मनिर्भर भारत इनोवेशन चैलेंज किसने लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वह है नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने 4 जुलाई को स्थानीय डेवलपर्स को स्वदेशी ऐप बनाने में मदद करने के लिए आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन लॉन्च किया है। और फ्रेंड्स, इसी नवाचार को आगे बढ़ाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स और IT और अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग मंत्रालय की संयुक्त साझेदारी में ऐप नवाचार चुनौती शुरू की गई है। इलेक्ट्रॉनिक्स और नीति आयोग दोनों ने मिलकर ये ऐप बनाया है और इसे लॉन्च किया है नरेंद्र मोदी के द्वारा। याद रखेगा। मीती की मैं बात करूं फ्रेंड, मीती जिसकी फुल फॉर्म होती है ministry of electronics and information technology, currently इनके जो मिनिस्टर हैं वो हैं रविशंकर प्रसाद, याद रखिएगा। नीति आयोग की मैं बात करूं, 1 जनवरी 2015 को इसकी स्थापना हुई थी नीति आयोग की, और नीति आयोग के करंटली चेयरमैन है नरेंद्र मोदी, वाइस चेयरमैन है राजीव कुमार और सीईओ हैं अमिताभ कंत, याद रखिएगा। क्वेश्चन 2 देख लेते हैं। भारत सरकार के मुताबिक भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप का क्या नाम है? तो इसका जो ऐप है वो है फ्रेंड एलिमेंट्स, आप देख सकते हैं। तो ये भारत सरकार के मुताबिक भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप है। आमतौर पर फ्रेंड्स सोशल मीडिया पर डेटा प्राइवेसी को लेकर सवाल खड़े होते थे, इसलिए देसी सोशल मीडिया ऐप में डेटा प्राइवेसी को सबसे ज़्यादा ध्यान में रखा गया है और एलिमेंट्स ऐप में यूज़र का डेटा सुरक्षित रहेगा। और भारत में इसकी जो लॉन्च लॉन्चिंग है वो भारत के उपराष्ट्रपति यानी कि 5 जुलाई को वेंकैया नायडू इसका उद्घाटन करेंगे इस ऐप का, एलिमेंट्स ऐप, याद रखिएगा। ये भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप है। हाल ही में फ्रेंड चाइना के 59 ऐप बैन कर दिए ना, उसी की तर्ज पे ये स्वदेशी एक ऐप निकाला गया है एलिमेंट्स, याद रखिएगा। क्वेश्चन 3 देख लेते हैं। हाल ही में सुर्खियों में रहे फैब्री आई क्या है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसका जो सही आंसर है वो है thermal screening system. Friend Fabry eye नाम का एक कैमरा है, ये एक बार में जैसे आप स्टेशनों पे आप देखने को मिल जाएंगे, एयरपोर्ट पे देखने को मिल जाएंगे फैब्री आई जो थर्मल स्क्रीनिंग सिस्टम है, ये बेसिकली एक तरह का कैमरा है और एक बार में कई यात्रियों के शरीर के तापमान को इससे मापा जा सकता है। ये स्टेशनों या एयरपोर्ट पर चलते हुए लोगों के शरीर का तापमान रिकॉर्ड भी कर सकता है। तो एक तरह का कोरोना वायरस चल रहा है तो उसके लिए ये थर्मल स्क्रीनिंग सिस्टम ईजाद किया गया है, याद रखिएगा। इसका नाम फैब्री आई।
फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से किसने धर्म चक्र दिवस 2020 समारोह का उद्घाटन किया? तो किसने किया? तो ये भारत के महामहिम रामनाथ कोविंद जी ने धर्म चक्र दिवस 2020 समारोह का उद्घाटन किया। और इस दिन महात्मा बुद्ध ने अपने पहले पांच शिष्यों को प्रथम उपदेश दिए थे और इसी मौके पर पूरी दुनिया के बौद्ध हर साल इसे धर्म चक्र दिवस के रूप में मनाते हैं। और हाल ही में धर्म चक्र दिवस रामनाथ कोविंद ने अभी और नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश को संबोधित भी किया था। तो अभी ये मनाया गया था, कब मनाया गया था? 4 जुलाई को मनाया था धर्म चक्र दिवस 2020। और समारोह का जो उद्घाटन किया था वो रामनाथ कोविंद जी ने किया था, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं, हाल ही में किस देश की स्पेस एजेंसी ने मंगल ग्रह के सबसे प्राकृतिक उपग्रह फोबोस के फोबोस का चित्र लिया है? तो फ्रेंड्स ये लिया है भारत की स्पेस एजेंसी इसरो के द्वारा। मैं बता दूं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के मंगलयान मिशन या इसे कहते हैं मार्स ऑर्बिटर मिशन के रूप में इसे जाना जाता है। इसने फ्रेंड फोबोस यानी कि फोबोस जो है वो मंगल ग्रह का सबसे बड़ा चंद्रमा है या इसे कहते हैं प्राकृतिक उपग्रह, और इसका चित्र लिया इसने फ्रेंड 3 से 4 जुलाई में साझा किया देश भर में। और इसने फ्रेंड्स के बताते हैं कि बयालीस सौ किलोमीटर की दूरी से ये एक फ़ोटो ली गई थी। और मार्स ऑर्बिटर मिशन की बात करूं, मंगलयान कब भेजा था इसरो ने, तो ये फ्रेंड 5 नवंबर 2013 को भेजा गया था। आंध्र प्रदेश सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था और ये P S L V, P S L V C twenty five द्वारा इसे लॉन्च किया गया था, याद रखिएगा। और पहले ही प्रयास में भारत मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश कर गया था, यानी कि 2014 में, एक साल बाद, याद रखिएगा। और बता दूं फ्रेंड फोमोस और डिमोस के बारे में, तो फोमोस और डिमोस बृहस्पति के दो सॉरी मंगल मंगल के दो प्राकृतिक उपग्रह हैं और मंगल के दोनों चंद्रमाओं की जो खोज है यानी कि जो सैटेलाइट है मंगल जो मंगल ग्रह के, तो उनकी जो खोज की थी वो औसफ हॉल ने की थी, ठीक है, ये भी याद रखना आपको, औसफ हॉल ने करी थी। और इसमें फ्रेंड्स फोबोस बड़ा है, डिमोस छोटा है, याद रखिएगा। डिमोस कम से कम 7 गुना छोटा है फोमोस से। तो फ्रेंड हाल ही में भारत की इसरो एजेंसी ने ये फोटो भेजी है। चलिए आगे चलते हैं। इसरो की मैं बात करूं, के सिवान अभी चेयरपर्सन है इसरो के, और इसरो की जो स्थापना है वो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी और इसरो का जो हेडक्वार्टर स्थित है वो बेंगलुरु में स्थित है, ये जरूर याद रखना। छठा क्वेश्चन देख लेते हैं, स्ट्राइड एयर स्ट्रिक और एलुसिव प्रिंस किस प्राणी की हाल में खोजी हुई प्रजाति है? तो ये है फ्रेंड तितली की। तो हाल ही में फ्रेंड लेपिडोरेट्स जो पतंगे और तितलियों का अध्ययन करने में माहिर हैं, उन्होंने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में स्ट्राइड हेयरस्टिक और एलिसिव नामक दो तितलियों की नई प्रजातियों की खोज की है, जरूर याद रखना। तो पूछा जा सकता है एक नंबर है एग्जाम में स्ट्राइड हेयरस्ट्रिक या प्रिंस के नाम से, तो ये तितली की प्रजाति हैं, याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश में खोजी गई हैं।
सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं, किस भारतीय अमेरिकी लेखक ऑनकोलॉजिस्ट को 2020 ग्रेट इमिग्रेंट्स सम्मान के रूप में नामित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया सिद्धार्थ मुखर्जी को। पुलित्जर पुरस्कार विजेता भारतीय अमेरिकी लेखक और ऑनकोलॉजिस्ट सिद्धार्थ मुखर्जी को कार्नेगी कॉरपोरेशन ऑफ न्यूयॉर्क द्वारा 2020 ग्रेट इमिग्रेंट सम्मान से नवाजा गया है। और हार्वर्ड विश्वविद्यालय के एक अन्य भारतीय और हैं, उनका नाम है राज चेट्टी, तो इन्हें संयुक्त रूप से दोनों को दिया गया। राज चेट्टी और सिद्धार्थ मुखर्जी दोनों को फ्रेंड 2020 ग्रेट इमिग्रेंट्स सम्मान दिया गया, याद रखिएगा। आठवें क्वेश्चन की बात करूं, आईसीएमआर के अनुसार भारत की पहली स्वदेशी कोरोना वैक्सीन कोवा वैक्सीन कब तक लॉन्च की जा सकती है? तो फ्रेंड्स ये जो लॉन्च की जा सकती है 15 अगस्त तक। 15 अगस्त को भारत का स्वतंत्रता दिवस भी है और 15 अगस्त तक देश की पहली स्वदेशी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लॉन्च करने का लक्ष्य रखते हुए आईसीएमआर ने यह भी कहा है कि भारत बायोटेक के सहयोग से विकसित होने वाली वैक्सीन कोवा वैक्सीन के ट्रायल में तेजी लाने के लिए इसमें तेजी और लाएगा। और जो आईसीएमआर है इसने भारत बायोटेक को एक पत्र लिखकर भी इसमें ह्यूमन ट्रायल को फास्ट ट्रैक मोड पर चलाने के लिए भी कहा है। तो फ्रेंड 15 अगस्त तक इसकी उम्मीद है कोवा वैक्सीन, याद रखिएगा। नवा क्वेश्चन देख लेते हैं, अमेरिकी कंपनी इंटेल कैपिटल ने हाल ही में भारत के रिलायंस इंडस्ट्री समूह की दूरसंचार एवं डिजिटल प्लेटफॉर्म सेवा कंपनी जियो प्लेटफॉर्म में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी करने की घोषणा की है? तो ये किया फ्रेंड 0.39%। बता दूं अमेरिकन कंपनी इंटेल कैपिटल ने भारत के रिलायंस इंडस्ट्री समूह की दूरसंचार एवं डिजिटल प्लेटफॉर्म सेवा कंपनी जियो प्लेटफॉर्म में 0.39% हिस्सेदारी करने की घोषणा की है। इंटेल कैपिटल इसके लिए फ्रेंड्स कम से कम अठारह सौ चौरानवे पॉइंट पाँच करोड़ रुपए का निवेश करेगी और इंटेल बेहतरीन कंप्यूटर चिप बनाने के लिए दुनिया भर में विख्यात है। इंटेल कैपिटल ऐसी बारहवीं कंपनी है जिसने भारत में दूरसंचार एवं डिजिटल सेवा बाजार में तेजी से उभरी जियो प्लेटफॉर्म में हाल ही में निवेश किया है। तो कितना ही 0.39%। दसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किसने सी सी ओ ए आई के लिए महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला है? तो सी ओ ए आई की फुल फॉर्म होती है cellular operation association of India. तो फ्रेंड अभी इसका जो पदभार संभाला है वो फ्रेंड एस पी कोचर ने संभाला है महानिदेशक का। इससे पहले थे राजन मैथ्यू, अब बन गए हैं एस पी कोचर, आप फोटो में देख सकते हैं। तो फ्रेंड सेलुलर इसका जो हेडक्वार्टर स्थित है वो न्यू दिल्ली में स्थित है, याद रखिएगा। और फ्रेंड एक तरह की ये रजिस्टर्ड नॉन गवर्नमेंट सोसाइटी है और हाल ही में इसके अभी महानिदेशक चेंज हुए हैं, एस पी कोचर बन गए हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं ग्यारहवां, हाल ही में जर्मनी ने घोषणा की है कि वह कब तक कोयला आधारित बिजली संयंत्रों को बंद करेगा? तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है 2038 तक अभी जर्मनी ने घोषणा की है। जर्मनी की बात करूं तो यहाँ की जो राजधानी है वो बर्लिन है और करंटली यहाँ के जो फ्रेंड्स राष्ट्रपति हैं वो हैं फ्रैंक वॉल्टर Steinmeier, Frank Walter Steinmeier, Steinmeier, ये आप याद रख सकते हैं। और यहाँ की जो चांसलर हैं वो है एंजेला मार्कल। तो 2038 तक जर्मनी ने घोषणा की है वह कोयलो, कोयला आधारित बिजली संयंत्रों को बंद करेगा। बारहवें क्वेश्चन देख लेते हैं, रिलायंस जियो ने किस नाम से मुफ्त वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन लॉन्च की है? तो किस नाम से की है? ये की है फ्रेंड जियो मीट के नाम से। और जियो के बारे में बता दूं फ्रेंड्स, जो जियो की जो स्थापना है वो 2007 में इसने करी थी और इसके जो फाउंडर हैं वो हैं मुकेश अंबानी जी। करंटली जो एमडी हैं जियो के वो हैं फ्रेंड्स सुदीप दास, याद रखिएगा। तो हाल ही में इसने जियो मीट निकाला है क्योंकि अभी फ्रेंड उनसठ चाइनीज़ ऐप बैन किए गए हैं और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और स्वदेशी होने के नाते ये ऐप लॉन्च किया गया है। तेरहवां क्वेश्चन देख लेते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी आबादी हाथी की आबादी है जिसकी अनुमानित संख्या एक लाख तीस हज़ार है। तो करीब इतनी हाई आबादी है हाथियों की। तो ये है फ्रेंड बोत्सवाना में और हाल ही में यहाँ फ्रेंड करीब 300 से 400 हाथी एक साथ संदिग्ध तरीके से मृत पाए गए हैं बोत्सवाना में। तो ये भी अभी न्यूज़ में था बोत्सवाना। और यहाँ फ्रेंड सबसे ज़्यादा साउथ अफ्रीकन कंट्री है बोत्सवाना और बोत्स बोत्सवाना और यहाँ फ्रेंड हाल ही में 300 से 400 हाथी एक साथ मृत पाए गए। और फ्रेंड जो जांच कमेटी है, इसके ऊपर जो जांच कमेटी बैठी है उन्होंने कहा कि हाथियों के जो सूंड होते हैं, टस्क होते हैं, सूंड होते हैं, तो उनके अभी किसी ने सूंड नहीं निकाले, यानी कि इनकी कोई वायरस वायरस से हो गई है, अचानक इन्होंने कुछ खा लिया होगा तो उससे हो गई है, तो जो साइंटिस्ट हैं वो बता रहे हैं। तो बोत्सवाना में अभी कुछ 300 से 400 हाथी मृत पाए गए हैं, इसलिए ये करंट अफेयर में था। और दुनिया का सबसे बड़ी हाथी की आबादी है इस देश में। बोत्सवाना की मैं बात करूं, यहाँ की जो राजधानी है वो है गाबोरोने। क्या है? गाबोरोने, याद रखिएगा। और यहाँ के जो करंटली प्रेसिडेंट हैं वो है मैसीसी। आपको केवल सरनेम याद रखना है, मैसीसी, मैसी, आप मैसी से याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, फोर्टीन, फिट इंडिया कैंपेन के तहत फिट है तो हिट है इंडिया लॉन्च किसने किया है? तो ये किया फ्रेंड रवि, श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने और खेल मंत्री श्री किरण रिजिजू ने। तो दोनों ने मिलकर ये ऐप लॉन्च किया है। हालांकि इसमें एक ही ऑप्शन है तो वो है किरण रिजिजू आप लगाएंगे, अगर दोनों होते रमेश पोखरियाल तो दोनों सही होते। तो दोनों ने मिलकर फिट है हिट है तो इंडिया और इस कार्यक्रम का लॉन्च किया। इसका जो उद्देश्य है वो स्कूली बच्चों को इस महामारी के दौरान फिट रहने के लिए प्रेरित करना है और इसके लिए फिट इंडिया टॉक्स के नाम से टॉक सेशन का भी आयोजन किया जाएगा। टॉक सेशन का जो आयोजन के लिए रखा है तो चौदह जुलाई तारीख को रखा गया है और उस दिन अगड़ी खेल हस्तियां भी इसमें भाग लेंगी और अपने अनुभव को बच्चों के साथ शेयर करेंगी। तो हाल ही में किरण रिजिजू और रमेश पोखरियाल ने ये स्कीम निकाली है, ये कंपेगन निकाला है, फिट है तो हिट है इंडिया। रमेश पोखरियाल की मैं बात करूं, करंटली एचआरडी मिनिस्टर हैं ये और हरिद्वार कंस्टिट्यूंसी से आते हैं ये, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। रमेश किरेन रिजिजू की मैं बात करूं तो खेल मंत्री हैं और ये वेस्ट अरुणाचल प्रदेश से आते हैं। इनकी जो कंस्टिट्यूटी कंस्टिट्यूंसी है, लोकसभा क्षेत्र है, वो है वेस्ट अरुणाचल प्रदेश और भारत के खेल मंत्री हैं, ये याद रखिएगा। और इन्हें वॉइस ऑफ नॉर्थ ईस्ट के नाम से भी जाना जाता है किरण रिजिजू को। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इस वीडियो का। रक्षा मंत्रालय ने स्वदेशी किसे लंबी दूरी की हवा में हवा मार करने वाली मिसाइल के अधिग्रहण की मंजूरी दी है? तो किसे दी है ये फ्रेंड? दी है अस्त्र को। अस्त्र जो कि लंबी दूरी की हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है और इसकी जो कैपेसिटी है, ऑपरेशन रेंज है, वो है 110 किलोमीटर, करीब बयासी माइल्स। इसकी ऑपरेशन यानी कि इतनी दूरी तक 110 किलोमीटर तक ये मार कर सकती है। इसे इसका जो विकास है यानी कि डीआरडीओ द्वारा ये विकसित की गई है। डीआरडीओ की मैं बात बताऊं तो उन्नीस सौ अट्ठावन में डीआरडीओ इस्टेब्लिश हुआ था और इसके जो करंटली मिनिस्टर हैं, रेस्पॉन्सिबल हैं डीआरडीओ के, वो हैं मिनिस्टर ऑफ डिफेंस। तो डिफेंस कौन है मिनिस्टर? तो वो है राजनाथ सिंह, याद रखिएगा। और जी सतीश रेड्डी डीआरडीओ के चेयरमैन हैं, जो कि आंध्र प्रदेश से आते हैं, जी सतीश रेड्डी, याद रखिएगा। तो हाल ही में अस्त्र जो कि लंबी दूरी की हवा में हवा मार करने वाली मिसाइल का अधिग्रहण की मंजूरी दी है। तो दोस्तों ये थे टॉप 15 क्वेश्चन 5 जुलाई के। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। और।